नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 27 अगस्त 2022 की हिमाचल प्रदेश की आज की सभी टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आज की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। रोड एक्सीडेंट, हिमाचल के नेरवा में बड़ा हादसा, बोलेरो नदी में गिरने से एक ही परिवार के चार सदस्यों की मौत। तो बेटी के घर संतान होने की खुशी में बधाई देने जा रहे पुल बाहल क्षेत्र के एक ही परिवार के चार सदस्यों की एक दर्दनाक सड़क हादसे में मौत हो गई है, जबकि एक गंभीर रूप से घायल होकर जिंदगी और मौत के बीच जो है जंग लड़ रहा है। तस्वीरें आप देख सकते हैं। हिमाचल कांग्रेस कांगड़ा चंबा में हिमाचल कांग्रेस ने बनाए दो जिला कार्यकारी अध्यक्ष। तो करण सिंह पठानिया को जिला कांगड़ा और कमल ठाकुर को जिला चंबा का कार्यकारी अध्यक्ष बनाया गया है। वरिष्ठ नेता गंगूराम मुसाफिर को जिला सिरमौर की भंग कार्यकारिणी का अंतरिम राज अंतरिम अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। हिमाचल सीएम जयराम बोले, कांग्रेस के दो विधायक आए, अभी और आएंगे। तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि कांग्रेस के दो विधायक भाजपा में शामिल हो गए हैं, अभी और आएंगे। आने वाले समय में बहुत कुछ होने वाला है। शिलाई में जनसभा के दौरान सीएम ने कहा कि प्रदेश में कांग्रेस की मंजिल आसान नहीं है। कोरोना वायरस अपडेट, हिमाचल में छः महीने के बच्चे समेत तीन संक्रमितों की मौत, एक सौ सत्तावन पॉजिटिव मरीज है। तो प्रदेश में चार हज़ार चार सौ पचहत्तर लोगों के सैंपल लिए गए, इनमें से एक सौ सत्तावन लोगों के कोरोना पॉजिटिव जो है पाए गए। प्रदेश में सक्रिय मरीजों की संख्या घटकर जो है चौदह सौ इक्कीस रह गई है। एचपी पुलिस जम्मू से सटी चंबा की सीमा पर संदिग्ध दिखने की सूचना ने दौड़ाई तीसा पुलिस। तो तीसा थाना प्रभारी की अगुवाई में पुलिस टीम ने जो है संबंधित क्षेत्र का कोना कोना छान मारा, लेकिन उन्हें कोई संदिग्ध व्यक्ति नहीं मिला। इस दौरान पुलिस के हाथ एक आधार कार्ड लगा जो जम्मू के व्यक्ति का निकला। एचपीटीईबी पैट और लीट तीसरे चरण की काउंसलिंग के लिए हिमाचल तकनीकी शिक्षा बोर्ड ने मांगे आवेदन। तो तकनीकी शिक्षा बोर्ड धर्मशाला सचिव आर के शर्मा ने कहा कि पैट व लीट तृतीय चरण की काउंसलिंग के लिए अभ्यर्थी क्रमशः सत्ताईस अगस्त से तीस अगस्त व इकतीस अगस्त से पाँच सितंबर तक जो है ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। हिमाचल हाईकोर्ट न्याय व्यवस्था को सुदृढ़ बनाने के लिए हिमाचल हाईकोर्ट ने किया बीस कमेटियों का गठन। तो मुख्य न्यायाधीश की अध्यक्षता वाली प्रशासनिक कमेटी में न्यायाधीश सबीना और न्यायाधीश त्रिलोक सिंह चौहान को सदस्य बनाया गया है। वरिष्ठ अधिवक्ता का दर्जा देने के लिए भी पाँच सदस्यीय कमेटी का गठन किया है।
एचपी असेंबली इलेक्शन विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए कांग्रेस ने मांगे आवेदन, इस बार नहीं लगेगा शुल्क। तो प्रदेश कांग्रेस के ने जो है विधानसभा चुनाव लड़ने के इच्छुक पार्टी के उम्मीदवारों से सादे कागज़ पर या ईमेल के माध्यम से आवेदन मांगे हैं। उम्मीदवारों को अपना आवेदन पूरे बायोडाटा के साथ भेजना होगा। शिमला मुफ़्त बिजली योजना के लाभार्थियों से संवाद करेंगे मुख्यमंत्री जयराम। तो बिजली बोर्ड के प्रबंध निदेशक पंकज डडवाल ने बताया कि मुफ़्त बिजली योजना समारोह सभी जिला मुख्यालयों में ऑनलाइन लाइव मोड पर भी प्रस्तुत किया जाएगा। जिला मुख्यालयों में समारोह में मंत्री, विधायक और अन्य गण्यमन गणमान्य लोग भाग लेंगे। एचपीपीएससी राज्यपाल विश्वनाथ आर्लेकर ने एचपीपीएससी अध्यक्ष और सदस्यों को दिलाई शपथ। तस्वीरें आप देख सकते हैं। राज्यपाल ने शुक्रवार को राजभवन शिमला में आयोजित एक समारोह में रामेश्वर सिंह ठाकुर को हिमाचल प्रदेश प्रदेश लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के रूप में पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। प्रदेश में जो है अब चंदन नीति तैयार पर, तैयारी में सरकार सफ़ेद लाल चंदन के पौधे उगाने, काटने, कारोबार पर चर्चा, संभावनाओं की तलाश है। हिमाचल वेदर अभी राहत नहीं देगी बरसात, प्रदेश में कल से फिर झमाझम बारिश, येलो अलर्ट जारी। तो सूबे में फिर से मेघ जमकर जो है बरसेंगे और फिर से बारिश जो है प्रदेश में उत्पात मचाएगी। हालाँकि शनिवार को राहत रहेगी, लेकिन रविवार को सोमवार को जो है मौसम केंद्र शिमला की ओर से येलो अलर्ट जारी किया गया है, यानी बरसात अभी राहत नहीं देगी। कानून के अनुसार ड्यूटी न करने पर तहसीलदार पर होगी कार्रवाई, हाईकोर्ट ने वित्तीय आयुक्त को जारी किए आदेश। तो हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट ने कानून के अनुसार अपने कर्तव्यों का निर्वहन न करने पर तत्कालीन तहसीलदार ठियोग जिला शिमला के खिलाफ उचित कार्रवाई करने के आदेश जो है जारी किए हैं। आप सरकार बनने पर हिमाचल को मिलेगी फ्री स्वास्थ्य सुविधा। तो आम आदमी पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता गौरव शर्मा ने कहा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जो गारंटी देते हैं, उसे सरकार बनने पर पूरा करते हैं। दिल्ली की जनता को गारंटी दी तो पूरा किया। अब पंजाब में सरकार बनने के बाद गारंटियों को पूरा किया जा रहा है। हिमाचल प्रदेश की जनता को भी केजरीवाल की ओर से दिल्ली के शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया और पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने गुरुवार को स्वास्थ्य की गारंटी दी है। इसमें हिमाचल के हर व्यक्ति को फ्री और बेहतर सुविधा, सुविधाएँ जो है दी जाएँगी। प्रदेश में इस बार औसत से तीन फ़ीसदी कम बारिश, पिछले पाँच साल से ज़्यादा नुकसान। तो अन्य आंकड़ों में पाँच सालों में मनुष्य व पशुओं की मृतकों की रही कम संख्या। इस वर्ष 270 लोगों की मौत, लोक निवास विभाग को 940, जल शक्ति को 708 करोड़ की जब्त। बीते पाँच सालों में मानसून से हुई सर्वाधिक संपत्ति की क्षति इसी साल 2022 में हुई है। हालाँकि अभी मानसून सीज़न खत्म नहीं हुआ है, जिससे नुकसान का आंकड़ा बढ़ने की संभावना है। लेकिन 29 जून से लेकर 26 अगस्त तक जारी आंकड़ों के तहत अब तक जो है सतारह सौ इक्कीस दशमलव पैंतीस करोड़ रुपए की संपत्ति गर्क हो चुकी है।
चंबा मेडिकल कॉलेज ओटी में बैठकर बेची जा रही दवाइयाँ व उपकरण ऑपरेशन के वसूले पच्चीस हजार। तो मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल चंबा में मरीजों को इलाज के नाम पर लूटा जा रहा है। अनाधिकृत दवाइयाँ विक्रेता चिकित्सकों की मिली भगत से जो है ओटी में बैठकर मरीजों को मनमाने दाम पर दवाइयाँ व ऑपरेशन के लिए जरूरी उपकरण बेच रहे हैं। बिल मांगने पर और पैसे की डिमांड की जा रही है। मरीज के पिता द्वारा विधायक पवन नैयर के साथ की गई शिकायत के बाद इसका खुलासा जो है हुआ है। महतपुर में ट्रक से टकराई श्रद्धालुओं की गाड़ी, सात घायल, तस्वीरें आप देख सकते हैं। तो ऊना से न्यूज़ है कि ऊना से नंगल की ओर जा रही एक गाड़ी और ट्रक के बीच टक्कर में सात लोगों को चोटें आई है। दुर्घटना के बाद गाड़ी में सवार लोगों को बाहर निकाला गया और प्राइवेट क्लिनिक में उपचार दिलाया गया। घर वालों ने पैसे नहीं दिए तो नाबालिग ने उठा लिया ये खौफनाक कदम। मंडी से न्यूज़ है कि सेरी गांव में सतारह वर्षीय नाबालिग ने घर वालों द्वारा पैसे न दिए जाने पर फंदा लगाकर जान दे दी है। बताया जा रहा है कि नाबालिग नशे का आदी था और नशे खरीदने के लिए ही पैसे जो है मांग रहा था। वीरवार देर साय नाबालिग अक्षित पुत्र ताराचंद ने फंदा लगा लिया, जिसके बाद परिजन उसे मेडिकल कॉलेज नेरचौक ले गए, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित किया। तो दोस्तों ये थी आज की जो है टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।